तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि Big Boss में हर साल काफी बड़े-बड़े सेलीब्रेटिस आते हैं तो यह बात भी काफी उब्य celebrेटिस है कि वो सारे के सारे सारे सेलीब्रेटिस ब्रैंड डालते हुंगे लेकिन क्या कभी आपने ये बात नूटिस की है कि वो जितने भी कपड़े डालते है, उन कपड़ों के ऊपर कभी भी किसी brand का बड़ा सा logo नहीं होता, ऐसा इसलिए है क्विक बोस नहीं चाहता कि वो कोई ऐसा कपड़ा डाले जिसके ऊपर उस brand का एक बड़ा सा logo हो, क्योंकि वो उस brand को promote नहीं करना जाते जो उनको sponsor कर ही नहीं रहा इसलिए Big Boss में जितने भी contestant है वो branded कपड़े तो डालते हैं लेकिन वो उस brand का कोई भी ऐसा कपड़ा नहीं डालते जिसके उपर उस brand का एक बड़ा सा logo हो तो दोस्तो Big Boss में हमें ये दिखाया जाता है कि जितने भी contestant है वो हर दिन सुबा आठ बजे उठते हैं लेकिन दोस्तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है क्योंकि कभी कभी Big Boss जो morning में alarm के तौर पे एक song चलता है वो कभी 9 बजे चलाते हैं कभी उसे 10 बजे चलाते हैं वो डिपेंड करता है कि पिछली रात को जो टास्क चल रहा था वो कितने बजे खतम हुआ है अगर वो टास्क लेट खतम हुआ है तो Big Boss भी अगली दिन उनको लेट उठाते हैं क्योंकि Big Boss को उनको rest देना भी जरूरी होता है लेकिन दोस्तों टीवी पर हमें हर दिन यही दिखाया जाता है कि जितने वी कंड़ एस्टन है वो हर दिन सुबह 8 बजे ही उठते हैं लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं होता तो प्रेंट्स जैसे के हमें दिखाये जाता है कि वीकेंड का वार एपिसोड सेटड़े और संड़े को आता है तो हमें लगता है कि ये दो दिन शूट होता है लेकिन दोस्तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है ये weekend का वार का जो episode होता है Saturday और Sunday का ये दोनों episode एक ही दिन shoot होते हैं और ये कभी दिन में shoot होते हैं या फिर कभी रात को shoot होते हैं ये depend करता है कि सल्मान खान साथ कब free है तो दोस्तों ये तो आप सभी को पता है कि Big Boss में जितने भी contestants होते हैं उनको अपना सारा काम खुद ही करना पड़ता है उने कुखिंग भी खुद ही करने पड़ती है लेकिन दोस्तो जिस धिन वीकेंड के वाइब एपिसोड शूट होना होता है उस धिन कोई भी गर पे खुखिंग नहीं करता क्योंकि उस धिन सारे जाने मेक अप करते हैं रैडि होते हैं क्यु offset वीकेंड का बार शुट होना होता है तो उस दिन कुकिंग करता कौन है तो बैसिकल्म उस दिन कोई भी करता है जितना भी खाना होता है वह बिक बॉस फूने परोईड करता तो बिग बॉस में जितना भी नौनवेज खाना है वो वीकेंड के बारवाले दिने ही आता है उस दिन ही बिग बॉस उन्हें खाना प्रॉआड करते हैं तो दोस्तो काफी जाने मेच से यह पूछते हैं कि बिग बॉस में जो आउडियंस बैठी होती है वेकेंड के बार वाले दिन वो रियल होती है कि फेग तो दोस्तो उसमें कुछ लोग तो रियल होती हैं लेकिन जादतर लोग उसमें फेग होते हैं जो डेली वेजिस पे वहा याती है और उसी रिसाद से बाद में उनको पैसा भी दिया जाता है तो दोस्तों जैसे कि आप सभी ने देखा यह अगा कि Big Boss में जितने भी कंटेस्टेन्ट होते हैं उन्में से कापी सारे जाने Big Boss के गर में क्लीनिंग का काम करते हैं कोई जारू पोचे का काम करता है कोई ट्वाइलेट क्लीनिंग का काम करता है तो हर कोई कोई न कोई क्लीनिंग का काम करता है लेकिन दोस्तों बिग बॉस के गर में सिर्फ कंटेस्टेंट ही नहीं है जो क्लीनिंग का काम करते हैं जब ये कंटेस्ट तो बिग बॉस क्या करता है इनके बैड रूम में जो ब्लाइंड कटन सोते हैं उनको नीचे कर देता है ताम कि कंटेस्टेंट कुछ भी बार का ना देख पाएं उसके बाद बिग बॉस के गर में जो सफाई कर्मचारी होते हैं वो बाहर से अंदर आते हैं वो जितना भी गर बिग बॉस के सफाई कर्मचारी भी क्लीमिंग का काम करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप मेंसे काफी लोग जाते होंगे कि बिग बॉस के गर में स्मोकिंग करना अलाउड है लेकिन स्मोकिंग के लिए एक अलग से कमरा बना होता है जिसके अंदर आप जाके स्मोकिंग कर स सकते हो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप गड़ के किसी भी कोने में बैट के स्मोकिंग कर सकते हो लेकिन दोस्तों इसके साथ काफी लोग यह कहते हैं कि बिग बॉस के गड़ में अलकॉल भी होती है लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता बिग बॉस के गड़ में सिर्फ आप स्बोकिंग कर सकते हो इसके लावा को भी ड्रग्स या फिर अल्कोल अलाउग नहीं होती है तो दोस्तो जैसके आप सभी को पता है कि बिग बॉस के गर में जितने भी कंटेस्टेंट आते हैं वो एक कॉंट्रेक्ट साइन करके ही गर के अंदर आते हैं तो दोस्तो उनके कॉंट्रेक्ट में ये भी लिखा होता है कि अगर वो कंटेस्टेंट अपनी मर्जी से बिग बॉस का गर छोड़के जाना चाता है तो उसको एक huge amount पे करनी होगी जो की लगबग 2 कुरोड रुपे होती है मतलब अगर आप विक्ट हो जाते हो तो आपको कोई भी पैसन नहीं देना लेकिन अगर आप अपनी मर्जी से गर को छोड़के जाना चाते हो तो आपको लगबग 2 कुरोड रुपे देने पड़ेंगे तो दोस्तो ये तो आप सभी को पता है कि बिग बॉस के गर में जितने भी contestant आते हैं उन्हें गर में आने के लिए कुछ amount दी जाती है लेकिन क्या आपको ये पता है कि उनको हर हफते की salary भी मिलती है जी हाँ जितने भी celebrity हैं जाफर commoner हैं उन्हें हर हफते की एक अलग से amount दी जाती है मतलग जितने हफते के लिए वो बिग बॉस के गर में रुकेंगे उसे हिसाब से उनको एक अलग amount दी जाती है ये amount सब की same नहीं होती किसी को जादा दिया जाता है किसी को कम दिया जाता है ये depend होता है कि आप कितने बड़े star हो तो दोस्तों जैसे के हम सभी को पता है कि बिग बॉस का show तीन साधे तीन महीनों तक चलता है और contestant भी अपना समान उसी हिसाब से लेके आते हैं लेकिन काफी बार ऐसा होता है कि contestant का समान खतम हो जाता है जहां फिर उन्हें किसी नए कपड़े की जुरत पढ़ जाती है तो ऐसे में contestant क्या करते हैं कि उन्होंने बिग बॉस को एक अपने family member का number पहले से ही दिया होता है और वो बिग बॉस को request करते हैं कि वो उनकी family से contact करके उनका समान मगवा ले और जब उनका समान आ जाता है तो बिग बॉस वो समान contestant को provide कर देते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि एक बार जो समान आप करके अंदर लेके चलेगे उसके बाद आप अपना कोई भी नया समान नहीं मंगा सकते